Welcome to my channel lesson. आज के Lesson में हम जिस पोएम को डिस्कस करेंगे उसका टाइटल है Hawk's Monologue और इस पोएम के पोइट हैं Ted Hughes. ये एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। ड्रामेटिक मोनोलॉग एक ऐसी पोएम को कहते हैं in the form of a speech or narrative by an imagined person or character, जिसमें वो जो कैरेक्टर होता है या जो भी एड्रेस कर रहा होता है, जो पर्सन होता है, वो अपनी पर्सनालिटी के कुछ एस्पेक्ट्स और अपनी करेक्टरिस्टिक्स को रिवील करता है in front of the readers, in front of the audience. Hawk बहुत पावरफुल बर्ड है और उस बर्ड के ज़रिए पोइट ने एक अथॉरिटेटिवनेस शो करने की कोशिश की है कि किस तरह से पावर जो है वो करप्ट कर देती है किसी भी करेक्टर को, और वो समझता है कि उसके सामने किसी की कोई हैसियत नहीं है और उसका जो दिल चाहेगा, जब दिल चाहेगा वो करेगा, वो जिसको चाहेगा वो ज़िंदा रखेगा और जिसको वो चाहेगा उसको वो मार देगा, अपने सामने वो किसी की भी नहीं चलने देगा। I sit in the top of the wood, my eyes closed, inaction no falsifying dream, between my hooked head and hooked feet, or in sleep rehearse perfect kills and eat. Hawk बात कर रहा है कि मैं दरख्तों में या जंगल में सबसे ऊपर वाली जगह पर बैठा हूँ, मेरी आंखें बंद हैं। अब ये शो कर रहा है उसकी पावर को कि वो टॉप पर बैठा है और कह रहा है अगर मैं कुछ नहीं भी कर रहा तो भी मैं कोई गुमराह किस्म के, गुमराह कुन किस्म के ख्वाब नहीं देख रहा, कोई झूठे ख्वाब नहीं देख रहा। हुक्ड हेड और हुक्ड फीट की बात जब करता है तो वो इसके टूल्स हैं जिनसे वो प्रे करता है, जिनसे वो टायरनी करता है, लोगों पर जुल्म ढाता है। अगर हम इसको एक सिंबल समझें एक डिक्टेटर का, तो वो ये कह रहा है, हॉक ये कह रहा है कि मैं सो भी रहा होता हूँ तो मैं आ, कोई ऐसे गलत किस्म के ख्वाब नहीं देख रहा होता, मैं उसमें भी किस तरह किल करना है और किस तरह से उसको ईट करना है उसकी रिहर्स कर रहा होता हूँ, रिहर्सल कर रहा होता हूँ, उसको उसी को उसी की मश्क कर रहा होता हूँ। The convenience of the high trees, the air's buoyancy and the sun's rays are of advantage to me and the earth's face upward for my inspection. Hawk ये कह रहे हैं कि जो दरख्त बनाए गए हैं वो मुझे भी, जो ऊंचे ऊंचे बुलंदों वाला दरख्त हैं वो मुझे ही फैसिलिटेट करने के लिए, मेरी ही सहूलत को मद्देनज़र रखकर नेचर ने बनाए हैं। हवा के अंदर जो परिंदों के उस उठा लेने की सलाहियत, उनको सहारने की सलाहियत है वो भी, और सूरज की रोशनी भी, वो सारे मेरे फ़ायदे के लिए बनाए गए हैं। और अर्थ का जो फेस अपवर्ड है और वो मेरी सहूलत के लिए किया गया है ताकि मैं उसको इंस्पेक्ट कर सकूं, मैं उसमें देख सकूं कि मुझे कहाँ पर जाना है और किस जगह पर क्या करना है।
मतलब वो ये समझता है कि नेचर भी जो है उसकी सपोर्ट करती है, उसकी फेवर करती है और इसमें किसी और का कोई हिस्सा नहीं है। ये सारी चीज़ें जो नेचर में हैं वो उसी को फैसिलिटेट करने के लिए बनाई गई हैं। My feet are locked upon the rough bark. It took the whole of creation to produce my foot, my each feather. Now I hold creation in my foot. Hawk ये कह रहा है कि मेरे पंजे की, मेरे क्लॉ की साख्त ऐसी है कि वो रफ बार्क के ऊपर वो टिक जाते हैं, जम जाते हैं बड़ी मजबूती के साथ, और जितनी भी कारीगरी है Creation में, नेचर में, वो सारी सर्फ हुई है मेरे सिर्फ इस पाँव को बनाने के लिए और मेरे हर एक पर को तख्लीक करने के लिए। अब मैं इस काबिल हूँ कि मैं सारी जो दूसरी क्रिएचर्स हैं उनको मैं अपने पाँव में पकड़ कर रख सकता हूँ, जकड़ कर उनमें रख सकता हूँ। Or fly up and revolve it all slowly. I kill where I please because it is all mine. There is no sophistry in my body. My manners are tearing off heads. वो ये कह रहा है हॉक कि मैं इन फेदर्स की मदद से ऊपर उड़ सकता हूँ या गोल गोल घूम सकता हूँ और जहाँ मेरा दिल करता है मैं वहाँ जाता हूँ और शिकार करता हूँ, चूँकि सब कुछ मेरा है और सब कुछ मेरे ही तसरुफ़ के लिए बनाया गया है। और मेरी जो बॉडी है इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि कोई ऐसी छुपी हुई चीज़ या नहीं की गई, सब कुछ जो कुछ भी है वो सामने है। और मेरा काम जो है, मेरा तरीका ही यही है कि मैं सरों को तन से जुदा कर देता हूँ। The allotment of death for the one path of my flight is direct to the bones of the living. No arguments assert my right. अब वो कहता है मेरा काम जो है वो मौत तकसीम करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, जिसको चाहूँ मार दूँ, और मेरी जो फ़्लाइट है उसका एक ही रास्ता है कि जो कि direct है। मैं वो जो ज़िंदा हैं परिंदे हैं जिनका शिकार करता हूँ उनकी मैं हड्डियों में से भी गुज़र जाता हूँ और कोई भी और आर्ग्यूमेंट या दलील मैं नहीं दे सकता अपने इस right की, यानी कि इसके लिए किसी आर्ग्यूमेंट की ज़रूरत नहीं है। ये एक साबित शुदा बात है, जो कुछ मैं कर रहा हूँ वो ठीक कर रहा हूँ। The sun is behind me. Nothing has changed since I began. My eye has permitted no change. I am going to keep things like this. तो ये ड्रामेटिक मोनोलॉग जो है, Hawk's Monologue, ये इस नोट पर एंड होता है कि वो ये कहता है कि सूरज भी मेरे पीछे है, मेरी पुश्त पर है, यानी वो भी मुझे सपोर्ट करता है, मुझे ही रोशनी प्रोवाइड करता है। और जब से मैं पैदा हुआ हूँ ये चीज़ें ऐसी ही हैं और मेरे काम ऐसे ही हैं और मैं किसी और मज़ीद तब्दीली की इजाज़त भी नहीं दे सकता, यानी कि मैं नहीं चाहता कि कोई और आकर इस तरह का काम करे जिस तरह का काम मैं कर रहा हूँ, या चैलेंज करे मेरे अथॉरिटी को, और मैं इन चीज़ों को इस तरह से ही रखना पसंद करता हूँ और इस तरह से ही रखूँगा।
पोइट ने हॉक को एक डिक्टेटोरियल रूल या डिक्टेटोरियल रूलर के तौर पर प्रेजेंट किया है, उसके सिंबल के तौर पर प्रेजेंट किया है कि जिस तरह से डिक्टेटर्स की ये अथॉरिटेटिव उनके ये, उनका ये स्टांस होता है कि कोई उनके आगे ना बोले और सब लोग सर झुका के रहें उनके सामने और उनकी हर बात मानते रहें और जिस तरह से वो कहते हैं वो करें और उनका उनको कोई चैलेंज ना कर सके। तो हॉक एक उस तरह की फिगर को रिप्रेजेंट कर रहा है जो लोगों पर जुल्म करता है और चाहता है कि कोई फिर उसके आगे जवाब दे, जवाब ना और वो किसी के आगे जवाब देना हो। पोइट ने बताया है कि हॉक जो है वो कितना पावरफुल और रूथलेस है और माइट इज़ right के रूल को फॉलो करता है। इसी तरह से डिक्टेटर्स हैं, वो भी इमेंस पावर को एंजॉय करते हैं और वो किसी के आगे जवाबदेह नहीं होते। सब लोगों को वो समझते हैं कि उन्होंने उनको ही जवाब देना है और उनके सामने झुक के रहना है और ओबे करना है, चाहे वो कितने ही एक्सट्रीम पे क्यों ना चले जाएं। हॉक की अथॉरिटेटिवनेस को, उसकी रूथलेसनेस को और पावर को शो करने के लिए पोइट ने बहुत एग्रेसिव वोकेबलरी यूज़ की थी। कि फॉर एग्जांपल हम देखते हैं कि वो इन लाइंस में जिस तरह से कह रहे हैं कि for the one path of my flight is direct through the bones of the living, तो ये एक बड़े ही एग्रेशन को, वायलेंस को शो करती है ये इमेजरी। इस पोएम के सिक्स स्टैंजास हैं जिसमें से हर एक की फोर लाइंस हैं। पोइट ने फ्री वर्स का यूज़ किया है और कोई प्रॉपर राइम स्कीम फॉलो नहीं की, सिवाय इसके कि दो लाइंस में हमें कोई राइमिंग वर्ड नज़र आते हैं, जैसे फर्स्ट स्टेंजा की सेकंड लास्ट और लास्ट लाइन है उसमें फीट और ईट जो है वो राइमिंग वर्ड हैं। इसके अलावा हमें कोई प्रॉपर राइमिंग स्कीम इस पोएम के अंदर वो नज़र नहीं आती। एंड पे कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स दिए गए हैं और उनके मीनिंग भी हैं ताकि उनकी मदद से आप इस पोएम को अच्छे तरीके से समझ सकें। इन वर्ड्स की मदद से आप अपनी वोकेबलरी को भी इन्हांस कर सकते हैं। उम्मीद है आपको इस पोएम की समझ आ गई होगी और इसमें जो पोइट ने आइडिया प्रेजेंट करने की कोशिश की है अंडर द लाइंस वो भी आपको क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई बात आपको समझ नहीं आई या आपको डिफ़िकल्टी है इस पोएम में तो you are always welcome to answer ask your question in the comments. जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस चैनल Lesson को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें और इसको शेयर करें। Thank you for watching.